तो अब तमाम बड़ी खबरों के बाद शुरू करते हैं राजनीति का आज का सफर। 31 जनवरी को उत्तर प्रदेश के डीजीपी ओम प्रकाश सिंह का कार्यकाल खत्म हो रहा है। 23 जनवरी 2018 को यूपी के डीजीपी पद संभालने के बाद ओपी सिंह ने पुलिस की छवि को सुधारने की कई कोशिशें की, लेकिन सेवानिवृत्त होने से ठीक पहले डीजीपी ने पुलिस महकमे में फैले भ्रष्टाचार को रोकने के लिए एक बड़ा कदम उठाते हुए अब हर पुलिसकर्मी के लिए अपनी संपत्ति की जानकारी देना अनिवार्य कर दिया है। DGP op singh ने उत्तर प्रदेश शासन को एक पत्र लिखकर पुलिस वालों के लिए संपत्ति की जानकारी देने के नियमों में बदलाव करने की सिफारिश की है। दरअसल अब तक सिर्फ आईपीएस अफसर ही हर साल अपनी संपत्ति का ब्यौरा देते रहे हैं। सभी अफसरों को हर साल 15 जनवरी तक अपनी चल अचल संपत्ति की जानकारी देनी होती है। हालाँकि पीसीएस संवर्ग और अराजपत्रित कर्मचारियों को यह जानकारी सार्वजनिक करनी होती है। हालाँकि उन्हें 5 साल में सिर्फ एक बार ही ऐसा करना होता था, लेकिन DGP op singh ने सरकार को पत्र लिखकर नियमों में बदलाव करके पीपीएस संवर्ग और अराजपत्रित कर्मियों के लिए भी हर साल संपत्ति का ब्यौरा देना अनिवार्य करने की सिफारिश की है। आपको बता दें कि अराजपत्रित कर्मचारियों में दारोगा और सिपाही भी शामिल होते हैं, यानी हर पुलिसकर्मी को अब हर साल अपनी संपत्ति की जानकारी साझा करनी होगी। पुलिस विभाग में पारदर्शिता और भ्रष्टाचार के दलदल में धंसे इस महकमे को बाहर निकालने के लिए ही सरकार की तरफ से इस व्यवस्था की शुरुआत की गई थी, जिसमें मंत्री से लेकर संतरी तक को अपनी कमाई सार्वजनिक करनी होती है। लेकिन आज भी बहुत से अफसर और कर्मचारी अपनी संपत्ति की जानकारी साझा नहीं करते हैं, इसलिए विपक्ष डीजीपी की सिफारिश के बहाने सरकार पर सवाल खड़े कर रहा है।
कर्मियों के लिए कि अपने चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देंगे पुलिसकर्मी इस पे क्या कहना
ये तो, ये तो बधाई देना चाहिए। जाते जाते डीजीपी साहब क्या कर रहे हैं, ये तो मुख्यमंत्री जी को पहले कर देना चाहिए था। आप याद कीजिए, मैं, मैं पहला मुख्यमंत्री था जिसने अपने अकाउंट्स, अपनी बैलेंस शीट को ऑनलाइन कर दिया था, सब रिकॉर्ड्स को ऑनलाइन कर दिया था। ये देखें कितना पूरा कर पाएँगे, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं। जिस तरीके से पुलिस के लोगों को अब पता लग गया है कि डेट ऑफ बर्थ उनकी भी नहीं मिल पाएगी, मतलब उनके परिवार के लोगों की, कैसे प्रूव करेंगे? तब से लाठी मारना बंद कर दिया।
देखिए, मैंने कहा ना कि ये बात करने में बहुत अच्छी है, ये बात बहादुर लोग हैं, ये गुफ्तार के गाजी हैं, किरदार के गाजी नहीं है। कराएँ तो अपनी संपत्ति तो बताएँ, अपने मंत्रियों की संपत्ति तो बताएँ। सच बात यह है कि जब तक ये ऑब्लिगेटरी की जगह पे मैंडेटरी नहीं होगा तब तक ये सब दिक्कतें होंगी। और ये बयान ऑब्लिगेटरी है, मैंडेटरी नहीं है, इसका कुछ नहीं होना।
तो इस फैसले और इस फैसले पर इन प्रतिक्रियाओं के बाद अब सवाल उठता है कि संपत्ति का ब्यौरा देने की तारीख यानी 15 जनवरी तो गुजर चुकी है और 31 जनवरी को डीजीपी op singh रिटायर हो रहे हैं। ऐसे में रिटायरमेंट से ठीक पहले डीजीपी की सख्ती से क्या भ्रष्टाचार पर नकेल लग पाएगी? और क्या संपत्ति का ब्यौरा देने भर से UP Police अपनी छवि बदलने में कामयाब हो पाएगी? और आज तक जिन अफसरों और पुलिस वालों ने अपनी कमाई की जानकारी नहीं दी, उन पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई? तो आज की इस अहम मुद्दे पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं यूपी के पूर्व डीजीपी सूर्य कुमार शुक्ल, भाजपा प्रवक्ता मनीष शुक्ल, सामाजिक कार्यकर्ता प्रियंका राणा, वरिष्ठ पत्रकार सुरेश बहादुर सिंह और लखनऊ से ABP Ganga संवाददाता संतोष शर्मा। शुक्ला जी, पहला सवाल आपसे ही है।
जी।
डीजीपी साहब ने ये जाने से पहले ये जो कदम उठाया है, इसको सिर्फ रस्म अदायगी माने या जाते जाते कुछ करके एक लकीर खींच के जाना है वो माने, या वाकई इसकी जरूरत थी, और अगर जरूरत थी तो ये पहले कदम क्यों नहीं उठाया गया, और वाकई इससे कुछ फर्क पड़ेगा क्या?
rajkishor जी, जहाँ तक ये कदम इस समय उठाने की बात है तो मुझे तात्कालिक कारण तो वही लगता है जो आपने इंगित किया कि अभी हाल में कुछ जो नोएडा के एसएसपी के पत्र के द्वारा पाँच अधिकारियों के संबंध में उंगली उठाई गई थी कि वो कुछ पोस्टिंग ट्रांसफर में पैसा ले रहे थे।
जी। जी।
आ, उसी क्रम में शायद ये आ, कदम उठाया गया है। लेकिन एक बात बता दूँ कि ये कदम स्वागत योग्य है और इसमें भले विलंब भी, आप मान लो मैं आपकी बात को, विलंब हुआ तो भी जैसे कहते हैं देर आए दुरुस्त आए, और अभी इस क्रम में और कई कदम उठाने होंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि मान लीजिए व्यक्तिगत संपत्ति का विवरण इंस्पेक्टर साहब दे भी देंगे तो क्या गारंटी है कि अपने साले के नाम से, अपने रिश्तेदारों के नाम से, भाई के नाम से प्रॉपर्टी नहीं खरीदेंगे।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो जो मैं पहले भी आपके चैनल पर कई बार सुझाव दे चुका हूँ, जब तक हमारा निगरानी सिस्टम, जिसे पुलिसिंग द पुलिस कहते हैं, जब तक मिलिट्री पुलिस की तरह पुलिसिंग द पुलिस का सिस्टम, यानी कि निगरानी पुलिस कर्मचारियों अधिकारियों पर भी जब तक हम नहीं लगाएँगे, वो विभाग नहीं बनाएँगे, तब तक अभी पूरी तरह ये रोक नहीं लगेगी।
हम्म। जी। हम्म।
अभी एक कदम है, बहुत अच्छा है।
तो शुक्ला जी, इसी से जुड़ा हुआ सवाल है, जो कहते हैं कि भ्रष्टाचार की अब गंगोत्री कहना तो उसको ठीक नहीं, भ्रष्टाचार और गंगोत्री दो बिल्कुल विरोधाभासी शब्द है, लेकिन जो भ्रष्टाचार का जो मुख्य रिसोर्स है जो ऊपर से आता है, तो अगर ऊपर से सफाई होगी, क्योंकि कई बार जो ये पत्र जिसकी आप बात कर रहे हैं वैभव कृष्णा वाला, इस पत्र में साफ-साफ कहा गया था किस तरीके से जिले और थाने इनकी सौदेबाजी होती है।
जी
ये पुलिस के एक जिम्मेदार अधिकारी का आईपीएस का पत्र है, इसलिए इसको हम पर्दे पर कह भी सकते हैं क्योंकि उन्होंने कहा।
बिल्कुल जी।
तो अगर इस तरीके से पोस्टिंग होगी तो पोस्टिंग कुछ ले देकर ही हो रही ना, यहाँ पर ये स्पष्ट हो रहा है।
जी।
तो जो अगर इस माध्यम से आ रहा है तो ऊपर जो इस माध्यम से आ रहा है वो नीचे से इसी तरीके से वसूली करेगा।
बिल्कुल।
ये एक कैस्केडिंग इफेक्ट होगा या कहते हैं एक चैन बनेगी।
बिल्कुल।
इस चैन को तोड़ने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी तो था कि ऊपर से पहले सख्ती की जाती, तो वहां तो अभी उस तरीके की कोई कार्रवाई होते दिखाई नहीं पड़ी है।
जी। जी।
ये नीचे की तरफ मामला धकेल दिया गया, तो इसको आई वॉश क्यों ना माना जाए?
आ, आ, बिल्कुल राजकिशोर जी, उस अर्थ में मैं ये कहूंगा कि जैसे हम लोगों ने ये नियम बनाया था कि सरकार ने नियम बनाया था कि सभी अधिकारी अपनी संपत्तियों का विवरण देंगे, और आपने वो भी सुना होगा कि बहुत से लोगों ने संपत्ति का विवरण नहीं दिया तो उनके पास रिमाइंडर जाता है, चिट्ठी जाती है, लेकिन आज तक हम लोग ये नियम नहीं बना पाए कि जिसने नहीं दिया उसका हम एक बैड एंट्री कम से कम उसको लगा देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
यानी कि जब तक पनिशमेंट क्लास नहीं जुड़ता तब तक अपने देश में <laughs> हमने देखा ये टेंडेंसी।
जी।
और एक और बात राजकिशोर जी बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्या ईमानदार अधिकारियों के रहने का तात्पर्य यह नहीं है कि जनता को घूस से रियायत मिल जाएगी।
हम्म।
पूछिए क्यों?
जी। हम्म।
अरे मैं दूसरे का क्या कहूं, मैं स्वयं कई जगह बाद में जब मैं ट्रांसफर होकर चला आया तो मुझे पता लगा कि हमने तो बहुत टाइट किया कि घूस ना लो, लेकिन क्या हुआ कि नीचे के लोग रेट और बढ़ा देते हैं कि अरे इस समय बड़ा रिस्क है, ऊपर देखो निगरानी बहुत तेज है और आ, अब जो काम पचास रुपए में हुआ हम सौ में करेंगे, हमारा रिस्क फैक्टर बढ़ गया है।
जी। हाँ। हम्म। मतलब कुल मिला के कुल, कुल मिल, मतलब कुल
तो, तो सरकार ईमानदार है, माननीय मुख्यमंत्री जी ईमानदार हैं, तो उसका यह तात्पर्य नहीं निश्चित रूप से है कि हमारे थान, थाना तक, कचहरी, तहसील वो मुक्त हो गए। उसका एक तरीका बेटर ये होगा कि उन पर हम लोग अपने इंटेलिजेंस, एंटी करप्शन, विजिलेंस के आदमी लगाकर पता लगा के, जैसे आ, गंदगी बिनी जाती है, घुन बिना जाता है गेहूं में, वैसे बिनना पड़ेगा।
जी। जी। ठीक है। जी शुक्ला जी।
क्योंकि आचार्य चाणक्य ने कहा था कि ये पानी में रहने वाली मछलियां कितना पानी पी जाएंगी, ये गिनती करना बहुत कठिन है।
ठीक है, मैं शुक्ला जी, कुल मिला के ये है तो फिल्मी डायलॉग कि कहा जाता था कि सख्ती उतनी करो जितना अपना रेट बढ़ाया जा सके। कई बार ये चीज़ें मतलब आपकी बात से तो ऐसा लगता है कि ऊपर से सख्ती की जाती, नीचे वाले अपना रेट बढ़ा देते हैं, ये सब कहते हुए अच्छा नहीं लगता है। लेकिन संतोष, जो बात सूर्य कुमार जी कह रहे हैं, मैं सीधे आपके पास आना चाहूँगा, चूंकि इस पूरे मसले की रिपोर्टिंग आपने बेहद करीब से की है। ये जो फैसला हुआ है, ये सच है कि तमाम थानेदार और तमाम एसआई रैंक के लोगों की जो संपत्ति, उनका जो रहन सहन है, वो अपने आप में आपको चौंकाता है। तो इससे कुछ फर्क पड़ना चाहिए? लगता है कि ये वाकई उन पर अंकुश कसेगा?
चाहे जितना घूसखोर हो वो तो विभागीय प्रोन्नति तो चाहता ही है, वो प्रमोशन तो चाहता ही है, लेकिन जब प्रमोशन पे अटकलें आ जाएंगी कि अगर आप अपनी संपत्ति का ब्यौरा नहीं देते हैं तो प्रमोशन नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं ये एक बाध्यता जरूर होगी।
जी।
लेकिन सवाल इस बात का है कि क्या इससे भ्रष्टाचार रुकेगा?
हम्म।
गाजियाबाद के लिंक रोड थाने में वहीं के तैनात थानेदार लक्ष्मी सिंह चौहान आज जेल में है।
हम्म।
जेल में क्यों है? वो चोरी से जो माल बरामद हुआ था, चोर के पास से जो रकम बरामद हुई थी, वो उन्होंने खुद चोरी कर ली थी। तो आप अंदाजा लगाइए, आईपीएस वैभव कृष्ण ने जिस तरीके से चिट्ठी वायरल करके कहा कि पांच आईपीएस अफसर भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, तो ये बता रहा है कि उत्तर प्रदेश के थाने लेवल पर जो गड़बड़ी है, चाहे वो सिपाही, अच्छा इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि इनका सीधे से जनता से सरोकार होता है।
हम्म। जी।
जनता सीधे इनसे बात करती है, जनता अपनी फरियाद लेकर के सिपाही के पास जाती है, सिपाही सौ और पांच सौ रुपए लिए बगैर का, जब काम नहीं करता है तब सरकार के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगता है कि सरकार भ्रष्टाचार पर लगाम नहीं कस पा रही है। ये कोशिश जरूर हो सकती है, लेकिन सवाल इस बात का है कि दो साल का पूरा कार्यकाल निकल गया।
जी।
अट्ठाईस जनवरी को dgp op singh ने इसका प्रस्ताव सरकार को भेजा।
हम्म।
अगर उनकी ये मंशा, अगर हो सकता है कि देर में किसी ने यह सुझाव दिया हो, ये प्रस्ताव उन्होंने अब भेजा, लेकिन अगर ये पहले से हो जाता तो शायद dgp op singh अपने जो तमाम कामों में और कीर्तिमान जो स्थापित कर चुके हैं कि लखनऊ और नोएडा में कमिश्नरी सिस्टम लागू कर दिया, प्रयागराज कुंभ सफल आयोजन कराया, अयोध्या का फैसला आया, कोई गड़बड़ी नहीं होने दी, उसमें एक ये फैसला भी होता कि Uttar Pradesh पुलिस में सिपाही से लेकर और पीपीएस अधिकारी तक अब अपनी संपत्ति का ब्यौरा देंगे और इसकी एक कोशिश होगी कि पारदर्शिता आए।
ठीक है संतोष। हम्म। जी।
आईपीएस अफसर हर साल देते हैं क्योंकि उनको सेंट्रल में इंपैनलमेंट के लिए, केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने के लिए अपनी संपत्ति का ब्यौरा देना उनकी बाध्यता है।
जी। ठीक है,
लेकिन पीपीएस और खास करके सिपाही, सब इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर के लिए ऐसी कोई बाध्यता नहीं थी।
ये लोग नहीं दे पा रहे। ठीक संतोष जी,
एक शुरुआत जरूर हुई है, लेकिन अभी ये शुरुआत कितनी जमीनी हकीकत में आएगी ये देखना होगा।
ये देखना है।
जी।
मनीष, सीधे मैं आपके पास रुख कर रहा हूं। जो बात आ रही है कि अगर हम इसको मान लें देर आयत दुरुस्त आयत, लेकिन इतनी देर से क्यों आयत? तमाम कीर्तिमान बनाने में इतनी जल्दबाजी हो सकती है, यहां तक कि केंद्र में सरकार बनने के बाद 370 जैसा फैसला इतनी जल्दी ले लिया जाता है, सीएए भी हो जाता है, लेकिन ये जो छोटी-छोटी चीजें, ये तो बहुत बड़े-बड़े फैसले हैं जिसके राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय रिपरकशंस हैं, लेकिन पुलिस से सीधा लोगों का वास्ता होता है या कर्मचारियों से, अधिकारियों से सरकारी लगातार सीधा लोगों का वास्ता होता है, ये पहले कदम क्यों नहीं उठा लिया गया? या ये सिर्फ वाकई जो एक शंका जताई जा रही है कि अभी प्रस्ताव आया है, इसके बाद इस तरीके की चीजें होंगी और जो लोग नहीं दे पा रहे तो उस पर किया क्या गया, जो बात शुक्ला जी भी कह रहे थे, इस पे लगता है कुछ ठोस हो पाएगा या ओपी सिंह साहब का प्रस्ताव है उनके जाने के बाद ये फिर ठंडे बस्ते में चला जाएगा?
देखिए राजकिशोर जी 2017-19 मार्च को जब हम लोग आए तो इस वादे के साथ आए थे कि करप्शन और क्राइम पे हम ज़ीरो टॉलरेंस की नीति पर चलेंगे। और आज ये पत्र पे हम लोग चर्चा इसलिए कर रहे हैं कि हमारी सरकार में ये पत्र आया है और इस पे हम आ, ये इस तरह का सुझाव आया है।
हम्म।
तब हम कब क्यों कैसे कर पा रहे हैं? अगर नहीं आया होता तो ये डिबेट तो होती भी ना।
जी।
क्योंकि इसके पहले अगर आप करप्शन के खिलाफ लड़ाई की बात करेंगे तो हमारी सरकार लगातार कार्रवाई कर रही है।
तो पहले पहले मैं आपका शुक्रिया अदा कर दूँ कि आपने इस डिबेट के लिए मुझे विषय दे दिया।
करीब 600 छह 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 सौ छह सौ अधिकारी
मनीष जी, फिर मैं आपको शुक्रिया पहले अदा कर दूँ कि कम ने कम से कम आपने ABP Ganga पे राजनीति शो के लिए एक डिबेट का एक विषय दे दिया, तो क्या इसका सिर्फ इतना ही महत्व है?
नहीं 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 नहीं, राजनीति पे या ABP Ganga के लिए नहीं, पूरे प्रदेश में, चूँकि आपने अभी खबर भी चलाई बयान भी चलाए, अखिलेश यादव जी और कांग्रेस के किसी लोग, किसी का था।
जी, तो मुझे लगता है उसी पे बात कर लीजिए। जी। जी हम्म।
तो तो इसलिए ये डिबेट का विषय सबके बीच में है, क्योंकि अखिलेश यादव जी पूर्व मुख्यमंत्री, उन्होंने भी रिएक्शन दिया, कांग्रेस के भी किसी पदाधिकारी ने दिया।
हम्म। जी।
तो मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि करप्शन के खिलाफ लड़ाई की जहाँ तक बात है 600 कर्मचारियों के ऊपर ऑलरेडी कार्रवाई योगी आदित्यनाथ की सरकार ने किया है।
हम्म।
200 लोगों को फोर्स्ड रिटायरमेंट किया है, 400 लोगों को डिप्रमोट किया है, वेतन में कटौती की है, या चेतावनी दिया है, या बैड एंट्री किया है।
हम्म।
तो हमारी सरकार लगातार इस पे कार्रवाई कर रही है। इसको इस रूप में लेना चाहिए कि उसी कार्रवाई का एक कदम है ये भी। दूसरी बात, सरकार के, के अभी दो साल बचे हैं, डीजीपी का रिटायरमेंट है, हमारी सरकार का रिटायरमेंट नहीं हो रहा है।
हम्म। जी।
तो अगर ये बात आगे बढ़ती है तो सरकार के पास अभी दो साल समय है और हमको लगता है कोई कदम अगर अच्छा उठता है करप्शन के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ, तो उसमें if and but की डिबेट होनी चाहिए, लेकिन उसका स्वागत होना चाहिए कि किसी सरकार ने विल दिखाया है कि सिपाही तक से कह रहा है कि अपनी संपत्ति का ब्यौरा दो, जबकि अराजपत्रित लोग हैं वो, और पीपीएस को कहा कि पांच साल के बजाय एक साल में चल अचल संपत्ति का ब्यौरा देना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल मनीष जी,
शुक्ला जी ने एक शंका जाहिर की थी, अगर नहीं देंगे तो क्या होगा। संतोष जी ने उसका भी आ, उस पर भी जवाब संतोष जी ने ही दे दिया कि प्रमोशन में प्रमोशन में दिक्कतें आएंगी जो नहीं देगा।
जवाब दे दिया है। हम्म। ठीक है,
तो सरकार की तरफ से अगर ये माना जाए तो ये एक अच्छा कदम है। दो साल हमारे पास इंप्लीमेंट के हैं, डीजीपी के रिटायरमेंट से सरकार की पॉलिसियों पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता।
ठीक है, तो उसमें आप कर लेंगे। चलिए हम उम्मीद करते हैं। ठीक है, ठीक है, उम्मीद करते हैं। लेकिन जैसे आपने दो चीजें कही उन पे बोलना थोड़ा सा ज़्यादा जरूरी है कि सिपाही तक से ब्यौरा मांगा जाएगा, लेकिन, लेकिन आरटीआई के दायरे में राजनीतिक दलों को नहीं आना चाहिए, इसमें हम सब एक हैं। इसी तरीके से अगर नोएडा के एसएसपी ने चिट्ठी ना लिखी होती तो शायद ये दो साल आपके और भी बीत जाते तो भी शायद ये चीज ना आती। खैर प्रियंका राणा जी, ये जो चर्चा जो हम कर रहे हैं इस पे, आपको लगता है कि पुलिस, चूंकि आप सामाजिक क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं और ज़्यादातर जो दिक्कतें या समस्याएं आती है वो लोगों को, आम लोगों को, रोजमर्रा के लोगों को वाकई थानेदार, सिपाही, एएसआई, जो बीट कांस्टेबल होता है, इन्हीं लोगों से उनका वास्ता ज़्यादा पड़ता है। तो ये जो संपत्ति का ब्यौरा देने की जो बात कही गई है, इससे कुछ फर्क पड़ेगा, कुछ असर लगता है कि आपको सकारात्मक कदम है?
देखिए जब जागे तभी सवेरा, लेकिन बहुत देर हो गई है।
हम्म।
अभी आप देखिए रिटायरमेंट आ गया है तब वो चिट्ठी लिख रहे हैं, आज से पहले कहाँ थे अभी तक नहीं पता है।
हम्म।
और क्या गारंटी है कि इस कानून को बनने से, क्योंकि पहले भी कितने कानून बने हैं और इम्प्लीमेंटेशन आज तक नहीं हुआ है।
हम्म।
और अगर आप देते भी हैं अपनी संपत्ति की जानकारी तो क्या गारंटी है कि वो सही दे रहे हैं, इसका कौन जांच करेगा, किस तरह से होगी? आ, ये कोई नई बात नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट में साल में दो बार देना पड़ता है, लेकिन क्या वो सही दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं, ये अभी तक नहीं पता है।
हम्म।
दूसरा, आपके जो राजनीतिक नेता हैं उनके लिए क्या है, उनके लिए भी तो होना चाहिए ये सब चीज़ें। उनकी कोई जल अचल संपत्ति की जानकारी आपके पास नहीं होती है, तो करप्शन तो ऊपर से है। आप ये देखिए ना, छोटी मछली को फंसाने के लिए आप लोग स्टेप ले लेते हैं, लेकिन जो बड़ी मछलियां हैं वो तो आराम से बच जाती हैं।
देते हैं वो भी देते हैं।
हाँ, करप्शन नीचे से है, आप छोटे से छोटे आप सिपाही से लेकर के आप ऊपर तक चले जाइए, करप्शन हर जगह है।
जी।
आप देखिए सब्जी वालों तक से आ, जो है पैसा लिया जाता है, उनको ठेली लगाने के लिए पैसा देना पड़ता है, रेस्टोरेंट वालों को आपको आ, पैसा देना पड़ता है।
हम्म।
आप करप्शन किस तरह से, ये एक तरफ से नहीं देंगे।
जी बिल्कुल, ये जो गाजियाबाद की तो जो पूरी जो रेस्टोरेंट एसोसिएशन थी उसने बाकायदा चिट्ठी लिख के गुहार की थी कि किस तरीके से जो है वहां पर थाना या जो है वहां की जो पुलिस है उसकी शिकायत की थी कि वो धंधा नहीं करने दे रहे, उन्होंने सीधे सीधे कर रखा था।
जी।
तो ये सब चीजें आती हैं। प्रियंका जी, आप अपनी बात कहिए। हम्म।
जी बिल्कुल आती हैं और गाज़ियाबाद में तो करप्शन का कोई लिमिट नहीं है, हालांकि काफ़ी ऑफिसर्स के ऊपर गाज गिरी है, लेकिन आ, लेकिन जो ईमानदार ऑफिसर हैं जैसे वैभव कृष्णन जैसे जी, जो उन्होंने आवाज़ उठाई लेकिन उनको खुद सस्पेंड कर दिया जाता है, तो क्या गारंटी है जो ईमानदार लोग हैं वो जो काम करेंगे उनके ऊपर गाज नहीं गिरेगी, उनको सस्पेंड नहीं कर दिया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ ठीक है, आपने ब्यौरा देंगे, आप कह रहे हैं कि चलो हमने एक शुरुआत की है करप्शन को रोकने के लिए, लेकिन करप्शन इससे रुक जाएगा मुझे अभी भी शक है, क्योंकि इतने सारे लॉज।
ठीक है। पर ये जो कदम जो है, आप ये जो कदम है, ये कदम इसकी आप सराहना करती हैं या नहीं करती हैं कि मतलब कम से कम एक कोशिश मानती हैं इसको या नहीं?
हाँ जी, कोशिश हुई है, लेकिन अभी आप कह रहे हैं आगे से, लेकिन जो पिछला करप्शन हो गया है उसकी भी तो जांच होनी चाहिए।
जी। हम्म।
आप रिटायरमेंट के टाइम पे ये सब लिख रहे हैं, आपके टाइम पे कितना सब कुछ हुआ, तब तक आप चुप थे, तब तक तो आपने कुछ नहीं बोला।
ठीक है। जी।
लेकिन हाँ ठीक है, आज से जब जागे तब सवेरा, मैं पहले ही बोल चुकी हूँ, तो आज से अगर आप शुरुआत करते हैं, लेकिन मुझे अभी भी है कि इस पर जाँच कौन करेगा, आप सही दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, आपके राजनीतिक ऊपर से ही करप्शन है, आपके इतने बड़े बड़े पूंजीपति तो देश छोड़ करके भाग जाते हैं, पैसा लेकर के भाग जाते हैं, उन पे आज तक रोक नहीं लग पाई, तो क्या गारंटी है कि इन पे रोक लग पाएगी?
चलिए। ठीक है। ठीक है, जरा सुरेश बहादुर जी, मैं आपकी तरफ रुख करूंगा। ये जो तमाम किंतु परंतु, ये बात मनीष शुक्ला की इस बात से तो मुझे समर, मतलब इसके समर्थन में आना पड़ेगा, भले ही ABP Ganga के लिए नहीं, लेकिन निश्चित तौर पर जब कोई कदम उठाया गया है तो हम उस पर चर्चा कर रहे हैं। सूर्य कुमार शुक्ला जी ने कहा कि ये देर आयत दुरुस्त आयत कह सकते हैं, लेकिन क्या वाकई दुरुस्त आयत है? क्योंकि हम सब जानते हैं कि जो संपत्तियाँ भी आईपीएस या आईएएस इन लोग को जो देनी होती हैं वो अपने बिल्कुल क्लोज फैमिली की देनी होती है, और संपत्तियाँ किसके नाम पर होती हैं ये सबको पता होता है। और ये विजिलेंस जो है, जो बात शुक्ला जी कह रहे थे, उसके लिए फिर एक और निगरानी टीम बनाई जाए। ये पूरी जो कवायदें चलती रहती हैं कट एंड पीसेज में, होता क्या कोई एक ड्रास्टिक चेंज जिसकी बात होती कि एक बिल्कुल समग्र कोई योजना हो भ्रष्टाचार से लड़ने की, उसकी बजाय जब कुछ आता है तो रोड बनाने की बजाय क्या होता है उसमें पैबंद की तरह उस समय कुछ तात्कालिक व्यवस्था कर दी जाती है। तो ये आपको लगता है कि ये तात्कालिक व्यवस्था है या एक फेंसिंग की जा रही है कि वाकई इससे कुछ एक्सीडेंट, कुछ दुर्घटनाएँ भ्रष्टाचार की रुकेंगी?
देखिए राजकिशोर जी, ये सच बात है कि देर आए दुरुस्त है और ये कदम पहले उठाया जाना चाहिए था, लेकिन इस कदम को मैं निश्चित रूप से मानता हूँ भ्रष्टाचार को खत्म करने की दिशा में एक प्रयास है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म।
जैसे हम लोगों ने नोटबंदी को लेकर के बड़ी आलोचना की थी, मैं भी आलोचक था, मैं भी आलोचना करता था, लेकिन आज देखिए जितनी भ्रष्टाचार की कमाई थी सब रियल एस्टेट में लगती थी और रियल एस्टेट वालों की हालत देख करके लगा, लग, लगाया जा सकता है कि किस तरह से निश्चित रूप से उनके भ्रष्टाचार के काले धन के रूप में कमी आई है।
जी।
सभी के फ्लैट्स नहीं बिक रहे हैं, सब खड़े हैं, ये उसी का असर है जहां हमारे राजनेता, जहां हमारे अफसर, जहां हमारे बाबू सारे पैसे अपने वहीं लगाते थे।
हम्म। जी।
इसलिए मैं मानता हूं कि अगर, अगर सबके संपत्तियों की जांच, मैं इस विवाद में नहीं पड़ना चाहता कि उन्होंने रिटायर होने के बाद क्यों किया, रिटायर होने के पहले क्यों नहीं किया।
जी।
रिटायर होने मिनट के बाद पहले इसलिए नहीं हो सकता राजकिशोर जी कि इसके पहले जिस लक्ष्मी सिंह चौहान की बात अभी संतोष कर रहे थे, वहां उस थाने की पोस्टिंग या तो मुख्यमंत्री करता था या तो नंबर दो का सबसे बड़ा दावेदार करता था, उस थाने की पोस्टिंग मुख्यमंत्री आवास से होती थी।
हम्म। जी, ये दुर्भाग्य है।
ये कदम ये सरकार इसलिए उठा पाई कि मुख्यमंत्री जो है योगी आदित्यनाथ किसी थाने की सिफारिश नहीं करेंगे कि फला दरोगा को फला थाना दे दिया जाए, तब जाकर के ये कदम उठाया जा सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
अगर पिछली जांचों पर आप जाएंगे तो थाने बिकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म।
पुलिस में भ्रष्टाचार व्याप्त है, इसमें कोई दो राय नहीं। भ्रष्टाचार को एक दिन में आप खत्म कर देंगे ऐसा भी संभव नहीं है, या इस कानून के या नियम के लागू करने से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा यह भी नहीं है। लेकिन उस दिशा में निश्चित रूप से एक प्रयास है, लोगों को डर होगा, भय होगा, क्योंकि जैसे शुक्ला जी ने कहा कि सच बात है, प्रेशर के बाद थाने और, और बढ़ जाता है कि भाई अब तो और ज्यादा लगने लगा है दाम, हमको और दाम दीजिए।
जी। हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं किसी ना किसी को शुरुआत तो करनी थी, और पुलिस निश्चित रूप से पुलिस विभाग में भ्रष्टाचार तो छोटे लेवल से शुरू होकर के ऊपर तक जाता था।
हम्म।
जब एसपी साहब की पोस्टिंग पैसा दे करके होती थी तो निश्चित रूप से एसपी साहब अपने दरोगा से पैसा लेंगे, तो कहीं ना कहीं ये चेन चलता रहता था और उसी चेन में हम लोग जो है पुलिस को कर-, करप्शन आप, आप भी मानते होंगे, हम भी मानते, कम से कम Uttar Pradesh Police की जहां तक बात है, इस पर तो विश्वास किया ही नहीं जा सकता या कि भ्रष्टाचार असंभव सी चीज है।
हम्म। जी।
लेकिन कई वर्ष अभी इस प्रयास से साल दो साल में भ्रष्टाचार पुलिस का खत्म होने वाला नहीं है।
जी।
अभी इसके इसी तरह से प्रयास किए जाने चाहिए। और सबसे बड़ी बात है इसके इंप्लीमेंटेशन की, किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाते हैं, तो नियम कानून बनते हैं, नियम बनते हैं, लेकिन सारा का सारा जोर इंप्लीमेंटेशन पर होगा।
इसको हम ले जी। हम्म।
बेहतर तरीके से अगर इंप्लीमेंटेशन हो गया तो निश्चित रूप से इसके अच्छे परिणाम आएंगे।
क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है और मुझे लगता है कि जब आप पूर्व डीजीपी हैं, पुलिस का आपने पूरा जो कार्यप्रणाली होती है सिस्टम, उसको आपने देखा हुआ, बारीकी से समझते हैं। ये सिपाही से लेकर ऊपर तो चूंकि हमने जो देखा है कि सिपाही या जो दरोगा होता है वो निश्चित तौर पे जो उसका अधिकारी हो रहा होता है वो वैसा ही करता है। अगर एक बार चर्चा वहां से ऊपर से हो गई, एक बार उसको हो गया तो उसके लिए फरमान होता है। पुलिस फोर्स अभी ऐसी फोर्स है कि एक बार उसके अधिकारी ने कह दिया वो उसको करना ही होता है। तो इसके बाद जब इस तरीके की चीजें होती हैं तो ऊपर का अधिकारी, जो सवाल मैंने आपसे पहले पूछा था उसको मैं दूसरे तरीके से आपसे पूछ रहा हूं, क्योंकि नीचे आपने उनकी संपत्तियों का ब्यौरा लेने की बात की है, लेकिन अगर ऊपर एक ईमानदार अधिकारी चला जाता है तो उसका फर्क पूरे क्षेत्र में दिखाई पड़ता है पड़ता है। तो ये जो पूरी कोशिश हो रही है, ऐसा तो नहीं हो रहा है कि ऊपर के अधिकारियों को थोड़ा ईज आउट करने के लिए उनके ऊपर ही सारा दबाव बन रहा था तो अब नीचे की तरफ भी इस चीज को बढ़ा दिया गया है, या वाकई इसकी जरूरत थी और जरूरत थी तो कब से महसूस की जा रही थी?
ये <clears throat> ज़रूरत आप जैसे बुद्धिजीवियों के द्वारा जो बार बार मीडिया के माध्यम से बात उठाई जा रही थी, और आपको स्मरण होगा कई बार आपने भी कहा था कि दिक्कत ऊपर से नहीं है, दिक्कत असली जहां जनता रोज रोज संपर्क में आती है उस लेवल पर है।
हम्म। जी।
इसलिए अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि जो जनता से संपर्क के बिंदु हैं, आ, जैसे आ, अभी आ, मैडम जी कह रही थी प्रियंका जी कि आ, सब्जी वाले से यानी चाय वाले से, वो छोटे छोटे लोग जो हैं उनको कष्ट होता है सबसे ज्यादा।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये कहूंगा कि इसका निश्चित रूप से ये वही कारण है सब जनता की, आप जैसे बुद्धिजीवियों की मार्गदर्शन से और बातें सुनकर धीरे धीरे बातें फैलती हैं।
जी।
अब एक आ, मैं आ, नुस्खा बताता हूं जो हंड्रेड परसेंट मेरा आजमाया हुआ है कि जिससे पूरी तरह भ्रष्टाचार रुक गया था।
जी। हम्म।
एक जगह मैंने खुद ये नुस्खा का इस्तेमाल किया।
जी।
क्या किया कि आ, कभी भी जैसे हम लोग करते हैं कि एक व्यक्ति अकेले छिपकर भ्रष्टाचार करता है और या तो बड़ी भरोसे की टीम बना के करता है, तो टीम को तोड़ दो।
जी। हम्म। हम्म।
यानी पोस्टिंग जो आप करते हो कि फला व्यक्ति को हम इंस्पेक्टर गाजियाबाद के आ, लोनी थाने में करेंगे।
जी।
अब वहां पर करने के बजाय आपने कहा कि जिले में पोस्टिंग होगी थाने में किसी की पोस्टिंग नहीं होगी, ड्यूटी पंद्रह पंद्रह दिन की लगेगी, पंद्रह दिन तुम्हें लोनी में करना है, पंद्रह उसके, पंद्रह दिन उसके बगल वाले में, पंद्रह दिन उसके बगल वाले में।
हाँ, मतलब आप कुल मिला किसी थाने के मनसबदार या जमींदार नहीं होंगे, जागीरदार नहीं होंगे।
हाँ, जागीरदार नहीं अलाट की गई, बिल्कुल।
जी। हम्म।
तो क्या किया मैंने कि आ, और कोई आदमी दोबारा रिपीट नहीं होगा साथ में, यानी कि अगर एक बाएं जाएगा तो दूसरा साथी दाहिने जाएगा, और पंद्रह पंद्रह दिन की ड्यूटी लगेगी, और ये कोई जरूरत नहीं, ऐसा कंटिन्यूएशन से हमें लाभ नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या हुआ, हंड्रेड परसेंट अनजान लोगों के बीच पंद्रह दिन लग जाते हैं भरोसा जमाने में, टीम बनाने में, और अनजान लोगों के बीच कोई घूसखोरी नहीं करता।
जी। जी।
तो इस तरह एक जगह मैंने प्रयोग किया और उसका बहुत अच्छा परिणाम रहा। तो और एक और सुझाव दूंगा कि व्हाई ओनली पुलिस डिपार्टमेंट.
जी। जी।
आप जानते हैं अच्छी तरह कई लोग बहुत धन्ना सेठ हो गए हैं, कोई आबकारी विभाग में शराब की दुकानों से, कोई खनन विभाग में, कोई आ, मैं नाम नहीं लेना चाहता, बहुत से विभाग हैं, पीडब्ल्यूडी में, सिंचाई में, हाँ, तो इन सब के लिए ये नियम लागू हो जाना चाहिए।
हाँ, तमाम तहसीलदार, लेखपाल जो है उनकी संपत्तियां मैं समझ गया, लेकिन ये सारे वही लोग हैं जो सीधे जनता से जुड़े हुए लोग हैं।
बहुत, हाँ बिल्कुल, ये सीधा सबके लिए लागू हो जाना चाहिए, जितने लोक सेवक हैं सबके लिए ये नियम लागू हो जाना चाहिए, नंबर एक।
जी। हम्म। जी। हम्म।
नंबर दो, <clears throat> एक और कि आ, आपको याद होगा कि अफसरों के लिए तो ये नियम बहुत दिन से है, लेकिन इसके बावजूद क्या आप आ, सब लोग परिचित हैं कि बहुत से नाम आ, पूरा प्रदेश पूरा देश जानता है कि उन्होंने अथाह संपत्ति अर्जित कर रखी है, यानी कि दूसरों के नाम से बेनामी संपत्तियां, जो हमारे साथी सुरेश जी कह रहे थे कि एकदम से झटका लगा कि बिल्डिंगें फ्लैट बिकना कम हो गए, तो उसी तरह ये ये भी सिस्टम होना चाहिए कि जो आप रिटर्न नहीं फाइल करेंगे उसमें आ, नुकसान तो होगा ही, बैड एंट्री तो मिलेगी ही, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं कि अब उन्होंने कहा अब तो अब प्रमोशन नहीं होना है, अब तो हमको दरोगा से ही रिटायर होना है, तो अब क्या चिंता है, अब हम हम नहीं देंगे।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म। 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 ठीक है।
और एक और चीज उसी में होती कि साथ में दंड मिले, बैड एंट्री मिले कि अगर आपने नहीं भरा और उसकी आकस्मिक चेकिंग हो जाए।
जी। ठीक है। जी, कुल मिला के नियमों का नियमों का अनुपालन सही तरीके से हो रहा है नहीं हो रहा, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है।
हाँ,
नियम कागजों पे अपना रूप ले लें, लेकिन जमीन पर साकार करने के लिए निश्चित तौर पे एक पूरी व्यवस्था और बड़ी इच्छा शक्ति चाहिए, ये जरूरी है।
जो विवरण दिया जाए उसकी कहीं चेकिंग भी हो जाए।
जी बिल्कुल बिल्कुल। संतोष, मैं सीधे आपकी तरफ फिर रुख करूंगा। जो बात शुक्ला जी कह रहे हैं, क्योंकि एक सुझाव उन्होंने दिया कि जैसे पंद्रह दिन का कहीं पर निरंतरता ना रहे, अगर इधर उधर ट्रांसफर करते रहे, लेकिन पुलिस एक ऐसी फोर्स है जहां पर आपको जामबाजी की भी जरूरत होती है और जो उसका लीडर होता है उसके इशारे पर सिपाही या एसआई कोई भी है वो मरने मारने को तैयार रहता है।
बिल्कुल, हाँ। हाँ।
अगर उसको अपने नेतृत्व पे भरोसा नहीं होता है तो शायद वो ऐसा नहीं करेगा, वो उस इन्वॉल्वमेंट के साथ आगे नहीं जा सकता है। तो ये जो केमिस्ट्री जो लोगों के साथ बनती है वो नेता पर तो तय होता है, मतलब लीडर, यहाँ मतलब मेरा मतलब एसपी, एसएसपी या डीआईजी आईजी से मेरा आशय है।
हम्म, हाँ,
तो इस तरीके का प्रयोग क्या पुलिस फोर्स में संभव है?
अगर लोकल में होता रहे,
जी।
देखिए, पुलिस फोर्स जिस मित्र पुलिस की बात करते हैं तो
बाहर तो दिक्कत होगी।
जी।
मित्र पुलिस के लिए तो ये दिखाई पड़ता है कि हाँ भाई जनता से सीधा संवाद हो, लेकिन जो शुक्ला जी बता रहे थे कि पंद्रह दिन में किसी को पंद्रह दिन जाए, ये व्यवस्था वहां पर धराशायी हो जाएगी जब आप अपराध नियंत्रण की बात करेंगे, अपराधी पर नकेल कसने की बात करेंगे, क्योंकि उस फ्रंट पर आपको मुखबिर की जरूरत होगी, आपको अपनी विश्वसनीय टीम की जरूरत होगी जिसका कि अपने लोकल में नेटवर्क होगा।
हम्म। जी। हम्म।
अगर आप पंद्रह दिन में टीम बदल देंगे तो वहां पर वो सीधे जनता से संवाद नहीं होगा, आपके मुखबिर नहीं तैयार होंगे, और मुखबिर एक दिन दो दिन में नहीं सालों लग जाते हैं तैयार करने में, और उन्हीं मुखबिरों के जरिए ही शातिर अपराधी पकड़े जाते हैं और अपराधों का खुलासा भी होता है।
जी। हम्म। जी।
तो ये भ्रष्टाचार पर नकेल कसने के लिए ये देखने में अच्छा हो सकता है, लेकिन एक सवाल इस बात
जी।
ही इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर के ऊपर भ्रष्टाचार और संपत्ति के खुलासे की बात की जा रही है, ये लोग हर व्यक्ति, सिपाही आज की डेट में हर एक व्यक्ति का पैन कार्ड है, वो अपना आईटीआर फाइल करता है।
हम्म। हम्म।
सवाल इस बात का है कि जब वो आईटीआर फाइल करता है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नजर रखता है।
हम्म।
क्या किसी सिपाही पर भी उसने देखा कि जिस सिपाही की साल भर में कमाई पचास लाख रुपए उसको तनख्वाह मिली और उसने संपत्ति एक साल के अंदर डेढ़ करोड़ की बना ली तो कैसे बना ली?
साल भर में पचास लाख किसको तनख्वाह मिल जाती है भाई?
दरअसल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास तो ये हर साल जाता ही है।
संतोष, संतोष साल भर में पचास लाख तनख्वाह किसको मिल जाती है, किस सिपाही को मिल जाती है?
हाँ, इनकम कहां से मिल जाता? तो सब
ढाई लाख।
सर कोई भी एडिशनल एसपी से लेकर के जिनके भी एक अगर समग्र तौर पर भी बात करेंगे तो जिनको भी तनख्वाह तो उनकी तीन गुना चार गुना दस गुना संपत्ति बढ़ रही है।
जी। जी। जी।
तो अगर संपत्ति बढ़ भी रही है तो ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास ये आईटीआर फाइल होता है, तो वहां से इन पर नजर नहीं जा रही है।
बिल्कुल। जी।
विभाग भले ही नजर रख रहा है कि इनके ऊपर विभाग नजर रख करके इनके प्रमोशन रोके जाएंगे, इनको बैड एंट्री दी जाएगी, लेकिन क्या इससे इनकी संपत्ति जो अकूत संपत्ति इकट्ठा करने की पद्धति है वो रुक जाएगी?
वो बंद हो जाएगी, ये बड़ा सवाल है।
क्योंकि ये संपत्ति अपने नाम पर खरीदते हैं, अपने बेनामी जो नौकर हैं, जो रिश्तेदार हैं, उनके नाम पर खरीदते हैं।
उनके नाम पर ले लेते हैं जी, दूर के रिश्तेदारों के नाम पे।
जी।
हम्म हम्म
और तमाम साले और दामाद, ये ऐसी प्रजाति है कि वो बहुत ज्यादा अमीर हो गए अचानक इन लोग के, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन मनीष जी और संतोष, सबसे बड़ी दिक्कत है कि मनीष जी इनकम टैक्स की, मतलब जो मनीष जी की सरकार है उसने इनकम टैक्स को काफी कामों में लगा रखा है, वो शायद सिपाही तक पहुंच नहीं पाती है। तमाम बड़े-बड़े लोग हैं और तमाम चीजें वहां पर भी काम आती।
हाँ बहुत वर्कलोड है।
तो जो बात मनीष जी कही जा रही है कि ठीक है, पुलिस तो अपने आप में, चूंकि हम चर्चा पुलिस पे जरूर कर रहे हैं, लेकिन पुलिस अपने आप में एकांगी नहीं हो सकती, एक पूरी व्यवस्था है। पुलिस पर भी नजर रखने की जो बात सूर्य कुमार शुक्ला जी कह रहे हैं, उसके लिए यही सब जो उनकी पास इनकम आ रही, जो उनकी आय आ रही, उस पर तो नजर वही लोग रखेंगे। तो इन सब चीजों के लिए भी एक मैकेनिज्म बनाने की जरूरत है। इसके लिए आपने एक आदेश तो जारी कर दिया है, लेकिन इसके पीछे एक सुविचारित नीति, रणनीति की इसको सही तरीके से अमली जामा पहनाया जा सके, उसका फिर अभाव नजर आता है।
बिल्कुल, मैकेनिज्म नहीं है।
<clears throat> देखिए, चर्चा के दौरान तमाम बिंदु आए हैं।
जी।
कोई अवैध संपत्तियों की भी चर्चा आई है या अगर कोई व्यक्ति किसी और के नाम से करता है, संपत्ति अर्जित करता है।
जी।
देखिए, सब कानून सभी तरह के भ्रष्टाचार को रोकने के लिए अन्य कानून भी उपस्थित हैं। और आपको पता है कि बेनामी संपत्ति को लेके हमारी केंद्र की सरकार ने भी आ, कस, कसा है, अपने सिस्टम को कसा है, तो वहाँ से भी वो छन के आएगा। जो लोग इसके दायरे में आएंगे उनके ऊपर भी कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। लेकिन आज हम लोग जो विषय है कि सिपाही तक को भी अपनी संपत्ति का जब ब्यौरा देना पड़ता है, यानी देखिए राजकिशोर जी, जब कोई चीज़ डॉक्यूमेंट्स में आ जाता है, लिखा पढ़ी में आ जाता है, तो फिर उससे डिगना अगली बार फिर कठिन होता है।
हम्म। जी।
और निश्चित रूप से आ, अभी वैभव कृष्ण की चर्चा हो रही थी कि अगर वो नहीं, उन्होंने ये नहीं किया होता तो कैसे आता।
जी।
तो वैभव कृष्ण का एक प्रकरण है जिस पे कार्रवाई की गई है, जिन जिनके ऊपर उनके आरोप थे उनको भी हटाया गया है। और वैभव कृष्ण के ऊपर जो कार्रवाई की गई इसलिए नहीं की गई कि उन्होंने शिकायत की थी, वो अन्य मामला था, वो मामला भी सबके संज्ञान में, इस उस आधार पर उन पर कार्रवाई की गई है।
मनीष जी, जन्नत की हकीकत तो आपको ही पता है।
तो हमको लगता है कि आ, पुलिस के अलावा भी तीन, नहीं नहीं, पुलिस के अलावा भी जी
मनीष जी, जन्नत की हकीकत तो आपको ही पता होगी। मैं कह रहा हूं जन्नत की हकीकत तो आपको भी पता होगी।
देखिए, अब जन्नत की हकीकत किसको किसको पता है?
हम्म।
नहीं कह रहे, जन्नत की हकीकत तो अखिलेश यादव को भी पता थी, जो भी आपके चैनल पे बोल रहे थे।
हम्म।
लेकिन तब क्या था कि एक्सप्रेस वे बनना है तो उसकी डीपीआर लीक कर दो, जिससे उस एक्सप्रेस वे के अगल बगल की जमीनें किसानों से उनके लोग खरीद लें और बाद में चार गुना मुआवजा किसान न पाए, इनके लोग पाए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये पूरा सुरेश बहादुर जी मेरे बगल बैठे हैं और लखनऊ लोग जानते हैं, वो जानते हैं कि किस तरीके से खरीदी गई।
जी।
तो हकीकत तो उनको भी पता था। देखिए, एक ऐसी सरकार है जो भ्रष्टाचार पे जीरो टॉलरेंस की नीति पर काम कर रही है।
पर मनीष, इसमें दिक्कत सिर्फ जानते हैं मनीष, मनीष, मैं इस, इसमें कोई दो राय नहीं, इसमें दिक्कत सिर्फ एक है कि जो बात आप कह रहे हैं, समस्या यह है कि भारतीय जनता पार्टी जब सरकार में आई थी तो ये एक्सप्रेसवे वाले मसले पर जो आपने आज बात उठाई है, इसको उस समय भी कहा गया था, लेकिन इतना समय हो गया है अभी तक कुछ हो नहीं पाया, कार्रवाई नहीं हो पाई, नजीर पेश करने की जो बात है भ्रष्टाचार के खिलाफ वो नहीं हो पा रहे।
जी नहीं, देखिए, सभी पे कार्रवाई चल रही है, सब प्रोसेस के अनुसार होगा। हम ऐसा नहीं चाहते कि प्रोसेस के विपरीत करिए और वो छूट जाए जो लोग शामिल हैं।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है।
आप अगर देखेंगे तो रिवर फ्रंट पे भी कार्रवाई हो रही है।
जी जी।
और देखिए राजकिशोर जी, मतलब ये जो बातें मैंने कहा है कि आप अगर निकाल के देख लेंगे तो अखिलेश यादव जी के अगल बगल जो फोटो छपती है उनकी सारी जमीनें एक्सप्रेसवे के बगल में रही, और अगर आप देखेंगे तो साल भर के भीतर जमीनें किसानों से खरीदी गई, यानी किसानों को नुकसान किया अखिलेश यादव जी ने।
जी। तो इस पे कार्रवाई किसको करनी है?
तो ये जो दीमक था, आपको पता है कि खनन में किस तरह से काम होता था उत्तर प्रदेश में,
तो मनीष, कार्रवाई किसको करनी है? ये तो सवाल है मेरा, कार्रवाई किसको करनी थी ये? अब आखिर ये कार्रवाई किसको करनी थी, किसकी ज़िम्मेदारी थी?
खनन में कि यही rajkishor जी, यही मैंने कहा ना कि डीपीआर, देखिए डीपी डीपीआर लीक करके डीपीआर लीक करके किसानों से ज़मीन खरीदवाए तो नुकसान किसानों का हुआ कि नहीं हुआ?
हम्म। नहीं, आपने कहा, मैंने मान लिया आप सही कह रहे हैं, लेकिन इस पे कार्रवाई किसको करनी थी?
लेकिन उस पर कानूनी कार्रवाई कैसे बन सकती है?
चलिए अच्छा, मेरे पास क्या करूं, मैं थोड़ा सा समय, समय मेरे पास कम था और मैं पता नहीं चला चर्चा में, चूंकि कई बार क्या होता है जब काम की बातें आ रही होती तो समय का थोड़ा सा अभाव हो जाता।
नहीं, ये ये तो पॉलिटिकल मामला है कि ज़मीन।
मैं माफी चाहूंगा और मैं चर्चा करना चाहता था, वक्त मेरे पास इतना ही था। आप सभी अतिथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज की इस चर्चा के बाद ये कह सकते हैं कि यूपी के डीजीपी का फैसला देर से उठा वो कदम है जिससे पुलिस महकमे में कुछ खास दुरुस्त होने की उम्मीद शायद नहीं दिखती। DGP op singh अगर ये फैसला पहले ले लेते तो इसे पुलिस की छवि बदलने के लिए उनकी इच्छा शक्ति के तौर पर देखा जाता, लेकिन रिटायरमेंट के सिर्फ चार दिन पहले पुलिस कर्मियों को संपत्ति की जानकारी देने का नियम बदलने की सिफारिश करना महज खानापूर्ति जैसा दिखाई पड़ता है, क्योंकि जिस प्रदेश के पुलिस महकमे में नियुक्त के लिए थाने और जिलों को बेचे जाने के आरोप लगते हों, वहां निचले पायदान पर काम कर रहे पुलिस वालों से ज्यादा जरूरी भ्रष्टाचार में डूबे आला पुलिस अफसरों पर नकेल कसना ज्यादा जरूरी है। तो आज राजनीति में बस इतना ही। कल हम फिर हाजिर होंगे सियासत की नई इबारत लेकर। तब तक आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।